Hello viewers, welcome to my channel. इस वीडियो में मैं आपको Singapore का syllabus, nursery syllabus बताऊंगी। नर्सरी में बच्चों को क्या क्या पढ़ाते हैं। यहाँ पे जॉइनिंग पैटर्न ऐसा रहेगा कि वो डेट ऑफ ईयर देखते हैं, डेट ऑफ उतने कितने साल का बच्चा है ये नहीं देखेंगे, उनका डेट ऑफ ईयर देख के वो नर्सरी में लेते हैं। अगर 2014 बॉर्न है या जनवरी बॉर्न है या दिसंबर बॉर्न है, सभी एक ही क्लास में रहेंगे। सो उनको ये मैटर करता है कि डेट ऑफ बर्थ मैटर करता है। ये उस पर नहीं ध्यान देंगे उनका उम्र कितना है। जो भी 3.5 साल को किंडरगार्टन गई थी। सो ये उनके बुक्स है। My first tracing, rhymes, alphabets, numbers, brain building, बहुत सारे साइंस, मेजर्स, ट्रेसिंग, बहुत सारे बुक्स है नर्सरी में। लेकिन ज़्यादा पेजेस नहीं है, थोड़े ही पेजेस है, लेकिन बहुत सारे बुक्स हैं। यहाँ पे अल्फ़ाबेट्स में वो कैपिटल लेटर्स नर्सरी में बिल्कुल नहीं सिखाते हैं, सिर्फ स्मॉल लेटर्स सिखाते हैं, क्योंकि ज़्यादातर जब पढ़ने लगते हैं बच्चे पूरा स्क्रिप्ट जो है स्मॉल लेटर्स में ही ज़्यादा वर्ड्स रहेंगे, कैपिटल लेटर्स में बहुत कम देखते हैं ना, तो इसीलिए वो सिर्फ स्मॉल लेटर्स पे ही ध्यान देंगे। सो हमको भी यही करना है, पहला स्मॉल लेटर्स पढ़ना है। अगर पहले ही भी हमें बहुत सारा मेमोराइजेशन रखेंगे तो बच्चों के लिए थोड़ा मुश्किल हो जाता है, स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर ये कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इसीलिए आप स्मॉल लेटर्स पे अच्छे से ध्यान दीजिए, वो परफेक्ट होने के बाद ही आप कैपिटल लेटर्स स्टार्ट करिए। इससे थोड़ा मेमोराइजेशन का काम थोड़ा कम रहता है तो बच्चे जल्दी ग्रास्प करते हैं। अगर बच्चों को जल्दी भी आता है तो फिर उन्हें इंटरेस्ट लगता है, अगर मेमोराइजेशन ज़्यादा रहता है तो उन्हें आने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो बच्चे इरिटेट होते हैं। तो इसीलिए आप स्मॉल लेटर से ही स्टार्ट करें, ये परफेक्ट होने के बाद ही आप कैपिटल लेटर्स स्टार्ट कीजिए। मैंने भी जोबी के लिए ऐसे ही किया था, मैंने स्मॉल लेटर्स पहले जोबी को सिखाया था, फोनिक साउंड्स पहले सिखाया था, बाद में ही मैं कैपिटल लेटर्स स्टार्ट की थी। सो यहाँ पे सभी अल्फ़ाबेट्स A to Z है और उसके फोनिक साउंड्स है और छोटे छोटे एक्टिविटीज़ भी है, जैसे कि डॉग का पहले साउंड क्या होता है, किससे स्टार्ट होगा, डॉग, डा डा डा, मैचिंग करना है। ये सभी सारे चीज़ इस अल्फ़ाबेट्स बुक में है। अगली बुक जो है नंबर्स आएगा। नंबर्स यहाँ बच्चे 1 to 10 सीख लेते हैं और ट्रेसिंग भी करेंगे 1 to 10 और उसका छोटा छोटा काउंटिंग भी करेंगे 1 to 10। ये सभी उनको नर्सरी में है और थोड़े फन एक्टिविटीज़ उनके रहेंगे ही रहेंगे। अगला बुक जो है मेजर्स, मेजर्स से हैंड आई कोऑर्डिनेशन रहेगा और लाइन पे लिखने का थोड़ा बहुत सीखेंगे।
और थोड़ा फन भी रहेगा बच्चों के लिए। मेजर्स बहुत अच्छा राइटिंग एक्टिविटी के लिए काम आएगा। नेक्स्ट अगला जो बुक है ट्रेसिंग वाला। सो इसमें ज़्यादातर स्लीपिंग स्टैंडिंग लाइंस का प्रैक्टिस होता है और कर्व लाइंस का भी प्रैक्टिस होता है। ट्रेसिंग भी बहुत अच्छा हैंड आई कोऑर्डिनेशन एक्टिविटी है और बच्चों को फन भी लगता है। So tracing. Next brain building. So ये ब्रेन बिल्डिंग में ज़्यादातर विजुअलाइजेशन पे एक्टिविटीज़ पे ध्यान दिया था। इस पे आप फोटोग्राफिक मेमोरी पे काम करेगा। अब एग्जाम्पल सो 2 4 8 है ये पेज में पूछेगा कौन सा वाला मिसिंग है, लास्ट पेज पे कंपेयर करते हैं तो 4। ऐसा विजुअल इंटेलिजेंसी बढ़ाने के लिए ये बहुत अच्छा बुक है। ये भी उनके nursery syllabus में रहता है। सो अगली बुक है राइम्स। राइम्स तो बच्चों को सिखाने में बहुत मज़ा आता है क्योंकि बच्चे बहुत पसंद करते हैं राइम्स को। सो इंसी विंसी स्पाइडर, काफ़ी ज़्यादा राइम्स नहीं है, 7 to 8 rhymes कुछ है। Next science. So nursery में साइंस पढ़ेंगे। साइंस में ये syllabus रहेगा कि short, long, big, small, hard, rough, smooth, hot, cold, wet, dry, ये सभी सारे चीज़ वो साइंस में पढ़ने के लिए मिलेंगे। नेक्स्ट अगली चीज़ है शेप्स। इसमें सभी शेप्स और थोड़े फन एक्टिविटीज़ भी रहेंगे। ये शेप्स जब पढ़ते हैं तो वो एक्टिविटीज़ भी वो बच्चों के साथ कराएंगे। यही है जो भी का नर्सरी का syllabus. सो इनको नर्सरी ख़त्म होने के बाद इनका प्रोग्रेस रिपोर्ट भी मिलेगा। प्रोग्रेस रिपोर्ट तो बहुत <laughs> जैसा कि बड़ा रहेगा, जैसा एक बुक जैसा रहेगा, वो छोटा सा बुकलेट है, मैं वो आपको बताऊंगी। सो यही है यहाँ का पैटर्न है। मैं आपको पहला ही बताई थी, यह डेट ऑफ बर्थ मैटर है, ना कि उनका कितना उम्र है। सो ये है प्रोग्रेस रिपोर्ट। सो ये पढ़ने में 2-3 मिनट लग जाएंगे, इतना बड़ा प्रोग्रेस रिपोर्ट देंगे यहाँ पे। सो इसमें सारी चीज़ वो मेजर करेंगे, लाइक लिंग्विस्टिक इंटेलिजेंसी कैसा रहा है, वो बच्चा कर पा रहा है या नहीं, कितना कर पा रहा है। ऐसे नहीं कि मार्क्स देंगे, ऐसा बताएंगे कि वो कितना कौन सा परसेंटेज पे है, वो कभी करता है या ऑलवेज करता है या कभी कभी करता है, ऐसा कुछ रहेगा। मैथमेटिकल का देखेंगे, म्यूज़िकल का देखेंगे, इंटरपर्सनल स्किल्स कैसा है, इंट्रोपर्सनल स्किल्स कैसा है, ये सभी चीज़ उस प्रोग्रेस रिपोर्ट में रहेंगे। ये है ज़ोबी का प्रोग्रेस रिपोर्ट।
Hope आपको सभी समझ में आई होगी यहाँ का syllabus और पैटर्न कैसा है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है प्लीज़ आप मुझे कमेंट कर दीजिए और मुझे ये भी बता दीजिए आप किस तरह के वीडियो देखना चाहते हैं मेरे चैनल पे। If you like the video please do share and subscribe to my channel. Thank you. Bye bye.